नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SK education hub में। आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की भौतिक विशेषताओं से जुड़े महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में, जो कंपटीशन एग्ज़ाम में आते रहते हैं और आगे आने वाले कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए अति महत्वपूर्ण हैं। और अगर आपको इन क्वेश्चंस की PDF चाहिए तो PDF लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राजस्थान दिवस मनाया जाता है तीस मार्च को, ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से राज्य के किस शहर पर सूर्य की किरणें सबसे तिरछी पड़ती हैं? तो डूंगरपुर, ऑप्शन डी, डूंगरपुर पे सबसे तिरछी पड़ती है। अगला सवाल, कर्क रेखा के उत्तर में होने के कारण जलवायु की दृष्टि से राज्य का अधिकांश भाग श्लेष कटिबंध में उपस्थित है। तो इसका सही जवाब है उपोष्ण कटिबंध में स्थित है, ऑप्शन ए। अगला सवाल, राज्य के निम्न में से किस जिले से कर्क रेखा गुजरती है? तो कर्क रेखा गुजरती है ऑप्शन है डूंगरपुर से। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के नक्शे पर निम्न में से कौन सा सुदूर दक्षिण में स्थित है? तो सुदूर दक्षिण में स्थित है राजसमंद, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नांकित में से किसका राजस्थान के बाद सबसे बड़ा राज्य है? तो सबसे बड़ा राज्य है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश का। अगला क्वेश्चन, भूमध्य रेखा व ग्रीनविच रेखा के सापेक्ष राजस्थान कौन से गोलार्ध में स्थित है? तो राजस्थान स्थित है उत्तरी पूर्वी गोलार्ध, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, राज्य की पूर्वी में पश्चिमी सीमा के स्थानीय समय में अंतर लगभग है? तो अंतर लगभग है छत्तीस मिनट का। राजस्थान का क्षेत्रफल निम्न में से कौन से देश के लगभग समान है? ज, लगभग जापान के समान है राजस्थान का क्षेत्रफल। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह है? तो राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह है कांडला, ऑप्शन बी। राजस्थान किस देश से पाँच गुना बड़ा है? तो राजस्थान बड़ा है श्रीलंका से पाँच गुना बड़ा है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का पूर्वी पश्चिमी व उत्तर दक्षिणी देशांतर तथा अक्षीय विस्तार है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, जिस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह है? तो वह है जैसलमेर, ऑप्शन बी। यदि जैसलमेर उनहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है, सूर्यास्त का समय सात पी एम है, तो धौलपुर में अठहत्तर पूर्वी देशांतर पर स्थित है। तो धौलपुर में जो अठहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है, सूर्यास्त का समय होगा, तो सूर्यास्त का समय होगा छः बज के चौबीस मिनट।
अगला सवाल, राज्य का सबसे उच्चतम बिंदु गुरु शिखर है, जबकि निम्नतम बिंदु, तो निम्नतम बिंदु है सांबर झील, ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण चौड़ाई दर्शाने वाली दोनों रेखाएं किस जिले में एक दूसरे को काटती हैं? तो नागौर जिले में एक दूसरे को काटती हैं, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम विस्तार क्रमशः है, तो विस्तार क्रमशः है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 826 और आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। अगला सवाल, रेड क्लिफ रेखा का राजस्थान में विस्तार है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, जिस जिले से 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह है, तो वह है जैसलमेर, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, राजस्थान इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? तो राजस्थान इतिहास का जनक कर्नल टाड को कहा जाता है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का पश्चिम से पूर्व देशांतरीय विस्तार है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला सवाल, राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई है, इसका जवाब होगा 5920 किलोमीटर, ऑप्शन ए। राजस्थान का क्षेत्रफल निम्न में से किस देश के बराबर है? तो इसका सही जवाब होगा जापान के बराबर है, ऑप्शन बी। राजस्थान भारत की किस दिशा में स्थित है? तो राजस्थान भारत की उत्तर पश्चिमी दिशा में स्थित है, ऑप्शन डी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe करें तथा आगे आने वाले वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबा लें।